टिक टॉक पे आप लोगों की भरफूर फरमाईश के बाद भाया का फुल व्लोग अब यूट्यूब पे भी आया करेगा हाई मेरा नाम आईशा है भाया चलो आज त्यार होके मुफ्त का खाना खाके आया मुफ्त का खाना खाने को इंगलिश में कहते हैं वो खाना जो कभी-कभी मिलता है तो फिर जब-चब मुफ्त का खाना आया मोका नहीं चोड़ने का भाया तो चलो आज साथ थ्यार हो जाया जैसे ही मैं वैनिटी में आया तो इतना साफ सफाई देखके तो मेरा धिल कब राया क्योंकि इसका तो मुझे आदत ही नहीं भाया मैं जब भी इदर आया अन्नी मचाया और फिर भाग जाया भाद में मेरी बेहन सेट करता रह जाया और साथ में मुझे दो चार खरी-खरी सुनाया खरी-खरी सुनाने को इंगलिश में क्या गैती है जैसे हैं मैंने अपने खोपी बहु जैसे नेल्स को देखा भाया मेरा तो हासा ही निकला आया फर मैं ट्राइपोर्ट लेके नेल पेंट लगाने आया, तो साइका ने मुझे आवास दिलाया, उसको कुछ मारकर शारकर चाहिए था भाया, क्योंकि उसने कुछ लिखना था, तो मैं उसको भी कैप्चर कराया, अब ये क्यों है, किस के लिए है, वो मैं तुम को लास्ट में बताया, पर तुम देखते जाओ भाया, कि मैं कैसे अन्नी मचाया, फिर मैंने ट्राइपोर्ट पे फॉन लगाया, अब वीडियो कैप्चर करना कौन सा असान है भाया, उसके बाद फिर मैं ऐसे चैसे करके अपने नेल्स को सैट कराया, एक पर लगाता था भाया, तो दूस पर उसको कहा कि मेरे राइट हैंड पे नेल प्रेंट बज़रा लगाया, आगे से ओवाज आया, जाओ वड़ परां भाया, तो फिर मैं क्या करता भाया, मैंने खुद ही नेल प्रेंट लगाया, जितना मुझे समझ आया, उतना में करता जाया, अब उसकी भी गल्ती नहीं थी भाया क्योंकि हम जब भी कहीं पह जाया मेरे कपड़े वही प्रेस करके दिलाया क्योंकि उसको लगता है कि मैं अच्छा प्रेस नहीं करती भाया तो फिर उसकी जो मेहनत हुई होती है कपड़ों पे वो वड़ जाया बस उसी elegance खबर करा रखने के लिए वा खुद प्रेस करके दिलाया और यही भात उसका पारा हाई कराया, मुझे कभी भी समझ नहीं हाया, कि वायर में ऐसा कौन सा magnet लगा है भाया जो यह एक दूसरे में ऐसे गुचू-मुचू हो जाया, लेस्ट ताइम मैंने ऐसी तीली लगाया इसका दिमाग घरम कराया और फिर उसी घरम दिमाग से मैं अपना भाल स्ट्रेट कराया तो कैसा दिया भाया तो मैंसे काफे लोगों ने मेरे से पूचा था भाया कि मैं यह स्ट्रेटन कौन से कमपनी का यूज़ कराया तो मैं ज़्यादा स्ट्रेड नहीं करता भाया क्योंकि मेरा खानवान सर जाया लेकिन रेमिंग्टन का ओवर ओल मुझे थोड़ा सा बहतर लगता है भाया तो फिर इसलिए मैं यही यूस खराया अच्छा तो अब मैं तुमको अपने आउटफिट दिखाया यह एक बंदे का ड्रेस और साथ में सारा एक्सेसरिस होगा भाया सरदी थी तो उपर से जैकिट भी पाया अब यह दूसरे बंदे का ड्रेस आया उसके साथ के शूस उसके साथ का परफ्यूम और साथ के एरिंग्स वगरा भी आया अब earrings में 24 इसलिए देलाया क्यूंकि इसके साथ दोनों ही जाया और कुछ नेल पींट्स वगरा भी लाया अब ये चोटू सो चुटकी लगाया ये तो जिस्ट फॉर्मैलिटी है भाया बाल तो खुले ही रिखाया अब ये थर्ड ड्रेस आया इसके साथ यालो का कंबिनेशन खराया और उसके साथ ये कुछ एरिंग्स वगरा जो हम रिस्टेंट ही लेके आया वो सारा कुछ पहन पाया अब ये तुम लोगों को हम तीनों के ड्रेस नजर आया इनके साथ में हम लोगों के बैक्स भी आया और अब ये देख लो वैनिटी का हाल भाया मैं तुम को पहले ही बताया कि इदर आ के हम ऐसी यनी मचाया कि जो भी इसको साथ खराया फिर ऐसे हमें मगलजात सुनाया कि मैं तुम को वीडियो में बता भी नपाया फिर हम जल्दी से थ्यार हुआ भाया क्योंके भार भार भाई की आवाज आया कि हम हमेशा उनको लेट कराया अब उसको मैं कैसे समझाया कि फाउंडेशन को सेट होने में मसकारा लगने में मूँ कोल के आईलाइनर लगाने में कितना जादा टाइम लग जाया खेर हमें पता था कि आते हुए तो हम लेट हो जाया तो सना ने पहले ही थोड़ा साफ सफाई कराया और साथ में मुझे सुनाया कि फोन रख के तुम मेरा हल्प क्यों नहीं कराया अब उसको कौन बताया कि मैंने अपनी ओडियन से बातें बे तो करनी होती है ना भाया और ये हम सस्ती से मौडलिंग करते हुए भाया तुम को कौन सा ड्रस पसंद आया कमेंट में मुझे लाजमी बताया मुझे गिफ्स लेने में और गिफ्स देने में बहुत मज़ा आता है भाया तो मैंने ये दोनों चीज़ें उठाया और जल्दी से हमने घारी में रखाया और उसके बाद मैंने अपना सफरी सामान शुरू कर दिया भाया ये मैं साथ लाजमी रखाया बता नहीं कब मुझे बूख लग जाया और टीडी से आवाजें आया तो फिर इंबेरसिंग होता है ना भाया हम मैं तुम लोगों को बताया कि हम लोग कहां जाया हमारे एक रेलेटिव ने निया घर बनाया उसका सेलिब्रेशन खराया तो इस वज़ा से हम उदर जाया और मुफ्त की दावत दुराया सब लोग ये बातें कर रहा था भाया कि घर कैसा उन्होंने बनाया और मेरे दिमाग में ये ही चल पाया कि वो ठंड में कोल रिंग तो नहीं देगा भाया तो फिर मेरा गुजारा कैसे हो भाया खैर वो भी आगे से पूरा था भाया उसने ना कोल रिंग पलाया ना चाय पिलाया सीधा ही खाने के टेबल फिलाके बिठाया बट मुझे उनका ये सैलेड इस तरहा काटा हुआ बिल्कुल पसंद नी आया सबसे पहले तो मैंने धांदली करते हुए अपनी बेहन का कोल रिंग उठाके इदा रखाया उसके बाद फिर मैंने अपना फ्लैटर कुछ ऐसे सजाया तो फिर जैसे ही आवाज आया खाना खूल दे शफीक अमद भाया तो मैंने अनी पाया सबसे पहले मैंने चिकन राइस खाया ये मुझे अपनी मामा के हाथ के सबसे ज़्यादा पसंद आया तो इस वज़ा से मैं इसको टैन मेंसे सिक्सी दे भाया अब ये पतानी मटन था या बीफ था भाया मैंने तो इसको वड़ाया मुझे खा के भी समझ नहीं आया और मैं हमेशा इन में कन्फ्यूज होता है भाया खैर मुझे क्या है ना तो मैंने खा के में में करनी है ना बेंग करनी है तो जो भी आया बस ठीड़ी में पाया फिर उसके बाद मैंने डिजर्ट काया इसका मुझे काफिस वाद आया और उसके बाद फिर मैं कोल्डिंग शोल्डिंग चड़ाया और हमने थोड़ा सा वहां प झाल झाल